आईए जिले में जैविक खेती को बढ़ावा देने के लिए किये जा रहे कारियों और इससे अस्थानी अस्तर पर आ रहे बदलाव सहीत कृसकों को हो रहे लाव पर आगे चर्चा से पहले इस पर और अधिक जानकारी के लिए आपको जिले के जिला कृसी पदादिकारी सहा आत्मा परियूजना निरेशक राजन बालंग की राय से रूबरू कराते हैं तो जानते हैं इनका क्या कहना है मुखे रूप से जेविक खेती करना ही मुखे उद्देश है और क्लस्टर में समूग बनाकर पिसानों से जेविक खेती करवाना और उन्हें अबदान उपलव कराना चेविक सब्जी की खेती तो अत्यांत ही जरूरी है क्योंकि जब हम रसायन का प्रियोग या कीट नासी का प्रियोग सब्जी में करते हैं तो वो हमारे स्वास्त के लिए भी हनिकारक है आप देख रहे होंगे तरह-तरह की बिमारी जैसे सुगर की बिमारी हाई बीपी, कोलेस्टोल का बढ़ना, हिर्दे रोग, कैंसर की मिमारी समाज में कापी तेज गती से बढ़ रहे हैं इसका मुख के कारण यही है कि हम रसायन का प्रियोग अंदादून कर रहे हैं और खासकर सबजी में जो अधिक ध्यान देने वाली बात है कि किसान भाई कीट नासी या पेस्टिसाइट का प्रियोग अतिदिक मात्रा में करते हैं जबकि इससे हमारा मित्र कीट भी मर जाता है शत्रो कीट तो मरता ही है, लेकिन हमारा जो मेत्र कीट, जो हमारे खेती के लिए उभीओगी है, वो भी मर जाते हैं तो किसान भाईयों से मैं सीडी के माध्यम से यह अनरोद करना चाहता हूँ कि आप जैविक सबजी की खेती करें चुकि जैविक उत्पाद जो है उसका मार्केट में भी काफी डिमांड है हम सब भी पड़े लिके लोग जो जागरूत हैं जैविक सबजी ही खुषते हैं बजा रहा है